तो आज मैं अटेम्प्ट करने वाला हूँ सर्वाइव करने की 100 days in Minecraft hardcore in an amplified world. अगर तुम लोगों को नहीं पता तो amplified वर्ल्ड एक ऐसा वर्ल्ड जनरेशन है जिसमें बहुत ज्यादा ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स होते हैं जो कि नॉर्मल वर्ल्ड में जनरेट नहीं होते। यहाँ पर तुम लोगों को एक कैजुअली उड़ता हुआ फ्लोटिंग आइलैंड भी दिख सकता है या फिर बहुत ज्यादा डीप केव्स भी दिख सकते हैं। ऑल्सो मैं इसे खेलने वाला हूँ Minecraft Hardcore में, मतलब एक छोटी सी गलती से मेरा वर्ल्ड खत्म हो सकता है। तो क्या मैं ऐसे वर्ल्ड में 100 डेज सर्वाइव कर पाऊंगा?
I don't know.
इस वीडियो के लिए मेरे तीन मेन गोल्स हैं। मेरा फर्स्ट गोल है एक सुंदर सा बेस बिल्ड करना, सेकंड गोल है एंडर ड्रैगन को बीट करना और इलाइट्रा को लेके आना, एंड थर्ड गोल है मैक्स एन्चेंटेड डायमंड टूल्स और आर्मर को बनाना। ऑल्सो मुझे इस वीडियो को बनाने में हफ्तों की मेहनत लगी है और तुम लोगों को सिर्फ एक सेकंड लगेगा इस वीडियो को लाइक करने में, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना। एंड या जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वर्ल्ड का नाम हम लोग रखते हैं amplified XD और इसे करेंगे हार्डकोर में और वर्ल्ड टाइप को सेट करते हैं amplified में एंड या इसे क्रिएट करते हैं। सो हे गाइस, मैं हूं sathxu और स्वागत है तुम लोगों का amplified वर्ल्ड में। डे वन को मैं स्पॉन हुआ था एक पेड़ के ऊपर, तो मैंने सोचा कि मुझे उससे ही वुड काट लेना चाहिए। उसके बाद मैंने बनाई थोड़ी सी वुड, फिर क्राफ्टिंग टेबल और थोड़े से स्टिक्स एंड एक वुडन पिकैक्स, और मुझे पास में ही थोड़े से स्टोन्स दिख चुके थे तो मैंने जाकर उनको तोड़ा। आई थिंक थोड़ा सा ज्यादा ही तोड़ लिया। एनीवेज उसके बाद मैंने बनाई एक स्टोन पिकैक्स, स्टोन एक्स और स्टोन शवल। उसके बाद मैंने थोड़े और वुड तोड़े। एक्चुअली मुझे दूर में एक माउंटेन दिख चुका था और उसके ऊपर थोड़े से आयरन दिख रहे थे, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मुझे उस आयरन को ले लेना चाहिए क्योंकि अभी मुझे आयरन का टूल्स बनाना था, तो मुझे उसके ऊपर चढ़ के आयरन लेना था। यहाँ पे मुझे पास में एक मुर्गी दिखी और मैंने उसे मार दिया। तुम लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे? फिर मुझे एक और मुर्गी दिखी, बट मैंने उसे नहीं मारा क्योंकि उसका बच्चा था। मैं ऐसे हर किसी को नहीं मारता। बाद में वो सेम मुर्गी मुझे अकेले दिखी थी तो यह मैंने उसे मार दिया।
मुझे सुनना ही नहीं है।
उसके बाद मैं थोड़े से दूर के नज़ारे को देख रहा था और ये बहुत ज्यादा एपिक लग रहा था। तभी मैंने नोटिस किया कि यहाँ पे बहुत सारे ज़ॉम्बीज वगैरह है, तो इसका मतलब ये है कि इसमें डे टाइम में भी मॉब्स होते हैं, तो ये चैलेंज इतना इजी नहीं होने वाला था। एनीवेज अभी मुझे माउंटेन के ऊपर चढ़ना था, तो मैंने थोड़े से वुड को तोड़ना स्टार्ट कर दिया ताकि मैं उसे बिल्डिंग ब्लॉक्स की तरह यूज कर सकूं। एंड ऐसे ही करके मैं उस जगह पे आया और मैंने ऊपर चढ़ना स्टार्ट कर दिया। ऊपर जाकर मुझे आयरन मिल चुका था और ये बहुत सारे आयरन थे। ऑल्सो मैंने यहाँ पे देखा कि ये माउंटेन्स बहुत ज्यादा खतरनाक है, लाइक अगर ऊपर से मैं गलती से भी नीचे गिर जाऊंगा तो खत्म हो जाऊंगा। एंड यहाँ पे पास में मुझे कोई विलेज नहीं दिख रहा था, बट मुझे कैसे भी एक विलेज फाइंड करना था। उसके बाद मुझे ऊपर माउंटेन में थोड़े से आयरन वगैरह दिख चुके थे, इससे मुझे ये पता चला कि माउंटेन्स के ऊपर आयरन होता है, जो कि अच्छी बात थी। एनीवेज मैंने इस आयरन को तोड़ना स्टार्ट कर दिया।
ओके, इससे मुझे मिल चुका था ट्वेंटी आयरन जो कि डे वन के हिसाब से अच्छा है। और दूर में मुझे एक ओशन मिल चुका था और मैं अपने बेस को ओशन के साइड में बिल्ड करना चाहता था क्योंकि ओशन के पास घर बिल्ड करना मुझे पसंद है। तो यह अभी मैं उस जगह पे जाने वाला था। एंड यहाँ पे मुझे एक अजीब सा स्ट्रक्चर दिखा। ये मुझे एक कार्टून की याद दिला रहा था जो कि शायद से शॉन द शीप था। उसमें एक आदमी था जो कि ऐसा दिखता था। एनीवेज हम लोग इसके बारे में बात नहीं करेंगे। उसके बाद मैं उस माउंटेन से नीचे चला गया। तभी मुझे थोड़े से काउस और शीप्स मिल चुके थे। सिंपल वर्ड्स में बताऊं तो थोड़ा सा फूड मिल चुका था। और मैं इस शीप को नहीं मारने वाला क्योंकि इसका बच्चा है। मैं ऐसे ही सबको नहीं मारता, बट इन लोगों को मार सकता हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक क्राफ्टिंग टेबल रखा और दो फर्नेसेस क्राफ्ट किए। एक फर्नेस में मैंने सारे आयरन को डाल दिए और दूसरे फर्नेस में फूड डाल दिया। एंड जब आयरन स्मेल्ट हो रहा था तब मैंने एक शियर बना दिया जिससे मैंने इस शीप के वूल को शेयर किया। बट अभी जब मैंने इसको देखा यहाँ पे वो बच्चा बड़ा हो चुका था और उसी बच्चे की वजह से मैं उसको नहीं मार रहा था। बट यहाँ अभी इनको ना मारने का कोई रीजन नहीं है। उसके बाद मैंने उसी वूल से एक बेड बना दिया और अपने फर्स्ट नाइट को यहीं पर बिताया, आई मीन डे वन की नाइट।
बड़ा हरामी हो बेटा।
डे टू को मैंने थोड़े से आयरन कलेक्ट किए और उनसे बनाई एक आयरन पिकैक्स, क्योंकि ऑब्वियसली हर कोई अपने फर्स्ट आयरन से आयरन पिकैक्स ही बनाता है। उसके बाद मैंने थोड़े थोड़े करके फूड को भी कुक किया और एक आयरन का एक्स बनाया, फिर एक शवल, उसके बाद एक गाय को मारा। तभी मैंने देखा कि यहाँ पे दूर पे थोड़े से स्केलेटन्स दिख रहे थे, जो कि ऑब्वियसली अच्छी बात नहीं थी। अगर मैं वहाँ पे जाऊंगा तो ये कभी भी मुझे मार सकते थे। तो इनके लिए मैंने एक खतरनाक वेपन बनाया और वो था एक शील्ड। या अभी मैं एरो से थोड़े से प्रोटेक्टेड रह सकता हूँ। देन मैंने उसके बाद एक वाटर बकेट क्राफ्ट किया या पहाड़ों से एमएलजी करने के लिए। देन एक हेलमेट को क्राफ्ट किया। एनीवेज उसके बाद मैंने सोचा कि मुझे यहाँ से पैकअप कर लेना चाहिए, तो इसीलिए मैंने सारी चीजों को उठा लिया और बेड से एमएलजी करते नीचे चला गया। एनीवेज मैं नीचे ओशन के पास आ चुका था और यहाँ पर मैं अपने बेस को सेटअप कर सकता था, बट मुझे ये जगह उतनी पसंद नहीं आई क्योंकि यहाँ पे जो ग्रास था उसका कलर मुझे पसंद नहीं, मुझे फुल्ली ग्रीन कलर का ग्रास पसंद है। तो यह यहाँ पर मैं अपने बेस को सेटअप नहीं करने वाला था। एनीवेज दूर में मुझे बहुत सारे काउस और शीप्स मिल चुके थे। लिटरली वहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स थे एंड ऑब्वियसली मैं उनको मारना चाहता था, बट मैंने सोचा कि मैं उस माउंटेन के ऊपर से नीचे तक उनको मारते हुए आता हूँ, तो इसीलिए मैं उस माउंटेन के ऊपर चढ़ने लगा क्योंकि यहाँ पे माउंटेन के ऊपर भी एनिमल्स थे। माउंटेन के ऊपर जाकर जब मैंने एनिमल्स को मारने की शुरुआत करी तभी मुझे थोड़ा सा आयरन दिख चुका था, तो यह मैंने इसे तोड़ दिया। बट यह पता नहीं कैसे यहाँ पे थोड़े टाइम में रात हो चुकी थी, तो इसीलिए मैं एमएलजी करते हुए सोया। बहुत ज्यादा एपिक था ये।
अरे स्टाइल है।
डे थ्री को मुझे मिलने के लिए एक मुर्गी आ चुका था, तो मैंने उसका अच्छे से स्वागत किया। एंड अभी मैंने ऊपर से लेकर नीचे तक सारे एनिमल्स को मारना स्टार्ट कर दिया।
सारे एनिमल्स को मारने के बाद मैंने नीचे आकर थोड़े से आयरन को स्मेल्ट किया और थोड़े से फ़ूड को स्मेल्ट किया। देन उन्हीं आयरन से मैंने बनाई एक आयरन का चेस्ट प्लेट और एक आयरन का बूट्स। अभी मैं ऑलमोस्ट कवर हो चुका था आयरन से। मेरे पास आयरन का पैंट नहीं था बट कोई बात नहीं, ये Minecraft है।
समझ रहे हो?
उसके बाद मैंने एक एक करके सारे एनिमल्स को फ़ूड कुक किया। मुझे एनिमल्स को मार के बहुत सारे फ़ूड मिले थे एंड उसी के साथ मैंने यहाँ पर बैठकर एक सनसेट को एंजॉय किया। तभी यहाँ पे एक मुकेश अंबानी आ चुका था, उसको मैंने मारा तो उसने पैंट ड्रॉप किया। ये लिटरली एक ड्यूरेबिलिटी का पैंट था बट कोई बात नहीं, इसने मेरी इज़्ज़त बचा ली। उसके बाद मैं सो गया। डे फोर को मैं निकल गया एक नए प्लेस को फाइंड करने के लिए, जहाँ पे मैं अपने बेस को सेटअप करने वाला था। रास्ते में मुझे एक रिविंड पोर्टल मिला, जिससे मैंने दो गोल्ड ब्लॉक्स चुरा लिए। एंड बाकी कुछ खास नहीं था यहाँ पे। रास्ते में थोड़े से शुगर केन्स मिल चुके थे तो मैंने उनको भी तोड़ दिया। उसके बाद मैं चलता गया एक नए प्लेस को फाइंड करने के लिए, जहाँ पे मैं अपने बेस को सेटअप करने वाला था। तभी मुझे रास्ते में एक मेसा बायोम मिला, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा था। ऑब्वियसली amplified वर्ल्ड में ये बड़ा ही होगा, बट या मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। उसी जगह पे मुझे थोड़े से शुगर केन्स और मिले, उनको भी मैंने तोड़ दिया एंड फिर मैं उस जगह से निकल गया। रास्ते में मुझे एक जंगल बायोम मिला, जहाँ पर जाके मैं सो गया। डे फाइव को यहाँ पे मुझे थोड़ा सा आयरन मिला। फोकट में मैंने इतना डैमेज ले लिया। बट एनीवेज रास्ते में मुझे एक ग्रीन कलर का पैरेट मिला, जिसको मुझे टेम करना था। इसीलिए मैंने बहुत सारे ग्रास को तोड़े एंड इस पैरेट को टेम कर दिया। अभी इस वर्ल्ड में मेरे साथ एक दोस्त आ चुका था। इसको देख के मैं बहुत ज़्यादा खुश था। थोड़ी देर बाद मैंने वहाँ से निकलने का सोचा, क्योंकि वहाँ पे इतना मज़ा नहीं आ रहा था। बट अभी मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ एक दोस्त था।
Emotional.
उसके बाद मुझे एक और रिवेंट पोर्टल दिखा, जहाँ पर जाके मुझे एक गोल्ड का हेलमेट मिला। और एक गोल्डन ब्लॉक और मैं वहीं पर सो गया। डे सिक्स को मैंने देखा कि यहाँ पे उसके ऑपोजिट साइड में एक विलेज था, जो कि एक छोटा सा विलेज था। यहाँ पर कुछ खास नहीं था बट विलेजर्स थे। इनसे मैं ट्रेड कर सकता था। तो इसीलिए अभी मैं वापस आ चुका था उस जगह पे जहाँ पे रिवेंट पोर्टल था। यहाँ पर एक अच्छा सा एरिया था तो मुझे लगा कि मुझे यहाँ पे अपना हाउस को बिल्ड करना चाहिए। एक बीच साइड हाउस जैसा लगेगा बट उसके लिए मुझे इस एरिया को थोड़ा सा क्लियर करना पड़ेगा। तो मैंने सैंड को हटाना स्टार्ट कर दिया एंड ऑल्सो मैंने अपने शुगर केन्स को यहाँ पे साइड में लगा दिए ताकि ये ग्रो होता रहे। सारे शुगर केन्स को लगाने के बाद मैंने अपने घर को बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया।
ओके तो गाइस अभी अपना घर बिल्ड हो चुका था। मैं जल्दी से इसका टूर दे देता हूँ। तो ये है अपना घर का एंट्रेंस, यहाँ से हम लोग अंदर जाते हैं और यहाँ पर हम लोग अपने चप्पल को रख सकते हैं ऐसे करके, या चप्पल को लेकर घर के अंदर नहीं जाना चाहिए। एनीवेज पहन लेते हैं। तो या ये है अपना घर, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, थोड़े बहुत चेस्ट है और बेड है और बहुत सारे ग्लास है। इस ग्लास से मैं यहाँ पर नेचर को देख सकता हूँ, जैसे कि इन माउंटेन्स को देख सकता हूँ। और यहाँ पर एक बालकनी है, यहाँ से मैं अपने विलेज को देख सकता हूँ। और ये अपने घर में बस उतना ही है।
भाई हम तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार।
मैं अपने चेस्ट को निकाल के यहाँ पर लगा देता हूँ। और अभी मुझे लगा कि मुझे माइनिंग के लिए एक जगह को बिल्ड करना चाहिए, क्योंकि मैं नेक्स्ट डायमंड्स को फाइंड करना चाहता था, तो इसीलिए मैं यहाँ पे नीचे डिग करने लगा। एनीवेज डे ट्वेल्व तक मैं वाई लेवल माइनस फिफ्टी एट पर पहुंच चुका था। उसके बाद मैंने स्ट्रिप माइनिंग करना स्टार्ट कर दिया। अभी मेरे पास स्टोन के टूल्स थे, क्योंकि मेरे सारे आयरन के टूल्स टूट चुके थे जब मैं घर को बिल्ड कर रहा था। तो या ये प्रोसेस थोड़ा सा स्लो होने वाला है, क्योंकि डीप स्लेट ब्लॉक्स को स्टोन पिकैक्स से कट करना ईजी नहीं है। यहाँ पे बहुत ज्यादा डार्क था और मेरे पास टॉर्चेस नहीं थे, इसीलिए मैं ऊपर चला गया ताकि मैं थोड़े से टॉर्चेस बना सकूं। फिर मैं घर आकर सो गया। डे थर्टीन पे मैंने थोड़े से टॉर्चेस बनाए और मैंने थोड़े से केल्प तोड़े ताकि मैं एक वाटर एलिवेटर बना सकूं। और अभी मैं माइनिंग करने के लिए जा ही रहा था, तभी एक प्रॉब्लम हो चुका था। मैं पानी से नीचे जा रहा था ताकि मुझे डैमेज ना पड़े, तभी मेरे सारे वाटर बबल्स खत्म हो जाते हैं और उसके बाद मुझे डैमेज होना स्टार्ट हो जाता है। तो मैं थोड़े से स्टोन से ऊपर से जो पानी आ रहा है उसको ब्लॉक करने की कोशिश करता हूँ, बट इसके लिए मैं बहुत ज्यादा लेट हो चुका था। एंड फाइनली जाके मैं डेड हार्ट में बचा। अभी मैं यहाँ पे दो सेकंड भी ज्यादा ड्राउन होता तो मर जाता, बहुत ज्यादा स्कैरी था ये। एनीवेज नीचे जाके मैंने अपनी माइनिंग को कंटिन्यू किया। थोड़ी दूर जाने के बाद मुझे अपने फर्स्ट डायमंड्स मिले और उसको मैंने तोड़ा अपने आयरन के पिकैक्स से, क्योंकि ऑब्वियसली स्टोन पिकैक्स से डायमंड्स नहीं मिलते। तुम लोग देख सकते हो कि मेरा आयरन का पिकैक्स का हेल्थ बहुत ज्यादा कम है, तो इसीलिए मैंने एक डायमंड के पिकैक्स को क्राफ्ट किया। उसके बाद मैंने अपने माइनिंग को कंटिन्यू किया और अभी मेरा माइनिंग थोड़ा सा फास्ट हो चुका था। ये स्टोन पिकैक्स से थोड़ा सा फास्ट ही था। एनीवेज थोड़ी देर बाद मुझे थोड़े और डायमंड्स मिले। ये एक्चुअली सिर्फ दो डायमंड्स थे, बट ऐसे ही जब मैंने इसके आसपास माइनिंग करा तब मुझे थोड़े और डायमंड्स मिल गए। उसके बाद मैंने अपने माइनिंग को कंटिन्यू किया। थोड़ा और टाइम बाद मुझे और थोड़े डायमंड्स मिले। ये थ्री डायमंड्स थे। आगे मुझे थोड़ा सा लावा मिला, तो इसको देख के मुझे एक आइडिया आ चुका था। अभी मैं ऑब्सीडियन को बना सकता था, तो इसीलिए मैंने जाके अपने वाटर सोर्स को लेके आया और मैं अपने लावा के साइड में ऐसे माइनिंग कर ही रहा था, तभी मुझे थोड़े और डायमंड्स मिल गए। या ये बहुत ज्यादा लकी मोमेंट था। लाइक मैं ऑब्सीडियन बनाने के लिए थोड़ा सा एरिया माइन कर रहा था, बट डायमंड्स मिल गए, अच्छी बात है।
I don't believe this!
अभी मुझे दो डायमंड्स मिल चुके थे, बट मैंने जब आसपास माइनिंग करा तो मुझे थोड़े और डायमंड्स मिल गए। तो 1.18 में हमेशा डायमंड के आसपास माइन करो, वरना बहुत सारे डायमंड्स मिस हो जाएंगे। थोड़ी देर बाद मैंने यहाँ पे एक अच्छा खासा एरिया बना दिया था और जब मैं नीचे माइन कर रहा था तब थोड़े और डायमंड्स मिले और इससे मेरे बन चुके थे 16 डायमंड्स। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक वाटर सोर्स को डाला और एक एक लावा सोर्स को निकाल के यहाँ पर डालता गया ताकि ये ऑब्सीडियन बन जाए।
फिर मैंने इसको तोड़ना स्टार्ट कर दिया। ओके, इसको तोड़ने के बाद मेरे पास 19 ऑब्सीडियंस बन चुके थे। उसके बाद मैंने वहीं पर थोड़े से डायमंड के टूल्स क्राफ्ट किए, जैसे एक एक्स और शवल, ताकि मुझे स्टोन के टूल्स से छुटकारा मिल सके। अभी मैं अपग्रेड हो चुका था डायमंड्स में। फिर मुझे लगा कि मुझे अपने घर को वापस जाना चाहिए, तो इसीलिए मैं अपने घर को वापस चला गया। बट एनीवेज उसके बाद मैंने जाके अपनी सारी चीजों को अपने चेस्ट में रख दिया। माइनिंग से मुझे बहुत सारे डीप स्लेट मिल चुके थे। उसको रखने के बाद मैं सो गया। डे फिफ्टीन पे मैं अपने विलेज पे चला गया। यहाँ से मैंने थोड़े से हेबल्स चुरा लिए। ऊपर आकर थोड़े और हेबल्स चुरा लिए। तभी मुझे यहाँ पे एक आयरन गोलम दिखा, उसको मैंने मारा और यहाँ पे जाके वेट कर रहा था कि ये आएगा, बट ये नहीं आ रहा था। तो जाके मैंने उसको आने के लिए हेल्प किया, या मैं इस आयरन गोलम को हेल्प कर रहा हूँ मुझे ही मारने के लिए। कितना अच्छा इंसान हूँ मैं। उसके बाद मैंने इसे मारा। तभी मुझे ऊपर माउंटेन में थोड़े से आयरन दिख चुके थे, तो इसीलिए मैं आयरन तोड़ने के लिए ऊपर चढ़ता गया। और ये देखो यहाँ पे कितना ज्यादा रिस्की है ये, मैं सीधा नीचे गिर सकता हूँ। बट एनीवेज मैं आयरन के पास पहुंच चुका था, तो मैंने इसको तोड़ दिया। उसके बाद मैं घर वापस आ गया। घर आकर मैं सो गया। डे 16 को मैंने अपने लाए हुए आयरन को स्मेल्ट कर दिया एंड एक स्केलेटन को मारा। उसके बाद मेरे शुगर केन्स ग्रो हो चुके थे, तो मैंने इसको निकाल दिया और इनसे बहुत सारे पेपर्स बनाए। उससे मैंने बनाई बहुत सारे बुक्स और उसके बाद मैंने बनाई एक एन्चांटमेंट टेबल। इसको घर के अंदर रखने के लिए जगह नहीं था, तो इसीलिए मैं बाहर जाके अपने आंगन में रख दिया। ऑब्वियसली इसमें अभी अच्छे एन्चांटमेंट्स नहीं मिलेंगे। उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मुझे नेदर में जाना चाहिए, क्योंकि उसी से हम लोग गेम को प्रोग्रेस करेंगे। तो मैंने इसको यहाँ से बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया। और ये कंप्लीट हो चुका है मेरा नेदर पोर्टल। ये बहुत ज्यादा एपिक लग रहा है और इसका फर्स्ट ट्रैवलर भी आ चुका है। ये देखो, मुझसे पहले इसी ने ट्रैवल कर दिया। एनीवेज कोई बात नहीं। उसके बाद मैं जाकर सो गया। डे 17 को मैंने डिसाइड किया कि मुझे नेदर में जाना चाहिए। उससे पहले मेरे पास थोड़े से डायमंड्स थे, उनसे मैंने एक चेस्ट प्लेट बनाया। अभी मैं थोड़ा सा प्रोटेक्टेड फील कर रहा था, क्योंकि डायमंड का चेस्ट प्लेट थोड़ा सा अच्छा होता है।
अच्छा।
उसके बाद मैंने गोल्ड का बूट्स बनाया, वरना पिगलिन्स मुझे बहुत मारते। ये करने के बाद मैं सीधा चला गया नेदर में। नेदर में मुझे एक अच्छा स्पॉन मिला था, आई I mean एक ठीक ठाक स्पॉन मिला था। मुझे रिविंड पोर्टल से जितने भी गोल्ड मिले थे उनको मैं लेके आया था। तो मैंने यहाँ पे पिगलिन भाई से थोड़ी बहुत ट्रेडिंग कर ली और उसको मैंने गड्ढे में बंद कर कर थोड़ी सी रिश्वत दी। उसके बाद मैंने यहाँ पे घास देखा और उसको मैंने मजाक मजाक में ऐसे ही हिट कर दिया और ये फर्स्ट ट्राई में ही लग गया। ये बहुत ज्यादा एपिक था, क्योंकि आज तक मेरे फर्स्ट ट्राई में कभी भी नहीं लगा है। फिर मैंने थोड़े बहुत क्वार्ट्स को तोड़ना स्टार्ट कर दिया ताकि मुझे एक्सपी मिल सके।
क्वार्ट्स को तोड़ते तोड़ते मेरे साथ ये हो गया। यहाँ पर मुझे लगा था कि मैं मरने वाला हूँ, लेकिन मैं बच गया। एनीवेज ये बहुत ज़्यादा रिस्की था। उसके बाद मैंने थोड़े और क्वार्ट्स को तोड़े। क्वार्ट्स को तोड़ने के बाद मुझे यहाँ पे एक वॉप्ड फॉरेस्ट मिल चुका था। ये छोटा सा वॉप्ड फॉरेस्ट था। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ से थोड़ा सा वुड कलेक्ट किया और तभी मुझे दूर में एक रिविन पोर्टल दिखा, तो मैं उसके पास चला गया। रिविन पोर्टल में मुझे दो गोल्ड ब्लॉक्स मिले एंड उसके चेस्ट में एक फेदर फॉलिंग फोर का बूट्स था। उसको मैंने जल्दी से रिप्लेस कर दिया अपने गोल्डन बूट से। उसके बाद मैंने अपने गोल्ड ब्लॉक्स से इंगट्स बनाए एंड गोल्ड नगेट से भी इंगट्स बनाए और उसको ट्रेड करा। इससे मुझे थोड़े बहुत एंडरपर्ल्स मिल चुके थे एंड सोल सैंड वगैरह मिल चुका था और बहुत सारी यूजलेस चीजें मिल चुकी थी। एनीवेज उसके बाद मैंने सोचा कि मुझे थोड़ा और क्वार्ट्स को तोड़ना चाहिए ताकि मुझे एन्चेंटमेंट वगैरह करने के लिए एक्सपी मिल सके। तो या उसके बाद मैंने थोड़े से क्वार्ट्स को तोड़ा, फिर मैं घर वापस चला गया। घर में जाकर मुझे जो पिगलिन से लेदर्स मिले थे उनसे मैंने बुक्स बनाए और थोड़े से बुक शेल्फ्स बनाए। फिर उसके बाद मैंने उससे बनाया तीन लेक्टन। ये बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला था। ऑब्वियसली इसको मैंने बनाया था विलेजर्स से ट्रेडिंग करने के लिए। तभी मुझे दूर में एक बड़ा सा जंगल पेड़ दिखा, तो मैं चला गया उसको तोड़ने के लिए। ये बड़ा सा पेड़ था और इससे मुझे बहुत सारे वुड मिल सकते थे, इसीलिए उसके बाद मैंने इसको तोड़ना स्टार्ट कर दिया। पेड़ को तोड़ने के बाद मैं घर आकर सो गया। डे 19 को मैंने एक बो बनाया क्योंकि मेरे पास बहुत सारे एरोस बन चुके थे ट्रेडिंग करके। उसके बाद मैं विलेज में चला गया। यहाँ पर मुझे एक विलेजर दिखा जो कि फंसा हुआ था। ये वाटर के फ्लो की वजह से यहाँ पे फंसा हुआ था। तो मुझे एक आइडिया आया और मैंने इसको और भी माउंटेन के अंदर धंसा दिया। फिर मैंने यहाँ पे एक छोटा सा एरिया क्रिएट किया, या यहाँ पे मैं विलेजर्स को ब्रीड करना चाहता था। थोड़ी देर बाद मैंने यहाँ पे एक अच्छे खासे एरिया को क्रिएट कर दिया था। उसके बाद मैंने ये देखा कि यहाँ पे एक विलेजर फंसा हुआ था और मुझे इसको भी वहीं पर ले जाना था, इसीलिए मैंने इसको एक बोट पे बिठाया और ले गया उसी गुफा की तरफ। ये भी वाटर फ्लो की वजह से इजीली माउंटेन के अंदर चला गया। फिर मैंने बहुत सारे बेड्स बनाए और उसको एक एक करके प्लेस किया। देन मुझे बाहर एक और विलेजर दिख चुका था, तो मैंने उसको भी कैप्चर कर दिया। फिर मैंने विलेजर के घरों से थोड़े से बेड्स चुरा कर यहाँ पर लगा दिए। तभी यहाँ पे एक छोटा सा ज़ॉम्बी आ चुका था। ये बहुत ज्यादा एनोइंग था। एनीवेज उसके बाद मैं यहीं पर सो गया। डे 21 को मैंने इनको थोड़ा सा ब्रीडिंग करा। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़े से लेक्टन्स लगाए और अभी एक बच्चा भी आ चुका था। एनीवेज शुरुआत में मुझे अच्छे खासे एन्चेंटमेंट्स नहीं मिले ऑब्वियसली। मैं एक्चुअली यहाँ पे होप कर रहा था फॉर्च्यून 3 के लिए ताकि मैं थोड़े और डायमंड से डायमंड के आर्मर को बना सकूं, बट ये, ये विलेजर्स जो चाहिए होता है वो इतने इजीली देते नहीं है। एनीवेज थोड़े टाइम बाद मैंने थोड़े से फ्लेचिंग टेबल्स बनाए। उसके बाद मैंने इनको फ्लेचर्स बनाना स्टार्ट कर दिया ताकि मैं इनसे स्टिक्स बेच सकूं। फिर रात हो गई तो मैं सो गया। डे 22 को मैंने थोड़े से स्टिक्स बेचे और ये स्टिक्स उस बड़े पेड़ को काटने से आए थे। इससे मेरे पास थोड़े बहुत एमरल्ड्स बन चुके थे। उसके बाद मैंने फिर से लेक्टन लगाना स्टार्ट कर दिया फॉर्च्यून 3 को होप करते हुए, बट मुझे एक एफिशिएंसी 4 का विलेजर मिल गया जो कि बहुत ज्यादा अच्छा था। तभी मुझे एक गोलेम के मरने की आवाज आ रही थी, तो मैं बाहर जाकर देखना चाहता था कि ये क्या है, बाहर मुझे एक गोलम ड्राउन होता हुआ दिखा। ये बहुत ज्यादा अजीब था क्योंकि ये पानी के कांटेक्ट में भी नहीं था। थोड़ी देर बाद ये ड्राउन नहीं हो रहा था तो फ्री का आयरन चला गया मेरे हाथ से। उसके बाद मैंने जाकर थोड़े से वुड काटे ताकि मैं स्टिक्स का बिजनेस कर सकूं। फिर मैंने थोड़ी सी बिजनेस करी। उसके बाद मैंने उन एमरल्ड से एफिशिएंसी फोर को खरीद लिया। मुझे अभी फॉर्च्यून थ्री चाहिए था, बट यहाँ पे देखो कि यहाँ पे दो लोग लूटिंग थ्री को दे रहे हैं, जो कि मुझे फिलहाल के लिए नहीं चाहिए, बट इसको मैं बाद में बहुत ज्यादा रिग्रेट करने वाला हूँ। बाद में ये मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल था। एनीवेज उसके बाद मुझे एक फॉर्च्यून टू का विलेजर मिला, क्योंकि मैं फॉर्च्यून थ्री बनाने के लिए दो फॉर्च्यून टू को मिला सकता था। उसके बाद मैं फिर से जाने वाला था वुड तोड़ने के लिए, तभी मुझे थोड़े से पिलेजर्स दिखे थे। मैं यहाँ पे इजीली रेड करवा के टोटम ऑफ अनडाइंग को ले सकता था, बट ये बहुत ज्यादा रिस्की था क्योंकि वेक्सस बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो ये अभी मैंने सोचा कि मुझे अभी रेड नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं बहुत ज्यादा वीक हूँ। उसके बाद मैं थोड़े से वुड को तोड़ने के लिए दूर चला गया और मुझे लेदर भी चाहिए था, तो मैं काउस को भी ढूंढ रहा था। तभी ये पिलेजर कैप्टन बहुत ज्यादा परेशान कर रहा था, तो मैंने इसको मार दिया। अभी मैं विलेज में वापस नहीं जा सकता था क्योंकि ऑब्वियसली अब वहाँ पे रेड हो जाएगा, इसलिए अभी मुझे काउ को ढूंढना था। बट रास्ते में मैंने थोड़े से वुड तोड़ दिए। वहाँ पे देखो एक बड़ा सा माउंटेन कैजुअली फ्लोट कर रहा है, अजीब है ये बहुत ज्यादा। फाइनली मुझे एक काउ मिल चुका था, तो मैंने उसको मिल्क किया एंड उसके बाद उसी को ही मार दिया। आजकल भलाई का जमाना नहीं रहा। उसके बाद मैंने थोड़े और वुड तोड़े, फिर मैं जाके सो गया। डे 24 को मैंने थोड़ा सा बिजनेस करा और मैंने एक फॉर्च्यून टू के बुक को खरीद लिया और बीच बीच में मैं इनको ब्रीड भी कर रहा था ताकि इनका पॉपुलेशन मल्टीप्लाई हो जाए। और अभी मुझे लगा कि मुझे थोड़ा सा फार्मिंग करना चाहिए ताकि मैं वीट को उगा सकूं, उनसे मैं ब्रेड बना के विलेजर्स को ब्रीड कर सकता था। तो इसीलिए मैं एक वीट फार्म बनाना चाहता था, तो इसके लिए मैंने काम करना स्टार्ट कर दिया और मैं इसको थोड़ा सा सर्कुलर बनाना चाहता था ताकि ये थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगे। एनीवेज थोड़ी देर बाद ये कुछ ऐसा लग रहा था। उसके बाद मैंने इनको बॉर्डर कर दिया कॉबल स्टोन से एंड साइड में थोड़ा सा वुड डाला। अब ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पे सीड्स डाले। बाद में मुझे लगा कि ये फार्म बहुत ज्यादा छोटा है, तो मैंने उसके बाजू में एक और वैसे ही फार्म को बिल्ड कर दिया एंड ये, ये अच्छा लग रहा था। बाद में मुझे माउंटेन में थोड़े आयरन दिखे एंड मैं चला गया उसको तोड़ने के लिए। ये रहा आयरन। रात तक मुझे 56 आयरन मिल चुके थे, जो कि बहुत ज्यादा एपिक था। तो मैं घर वापस आकर सो गया। डे 28 को मैंने यहाँ पे थोड़े से बुक शेल्फ्स बनाए और उसको बाहर अपने आंगन में लगा दिया। पता नहीं क्यों फोर बुक शेल्फ से मेरा क्या होगा।
पूछ क्या?
एनीवेज उसके बाद मैंने थोड़े से शुगर केन्स तोड़े और अपने आयरन को स्मेल्ट किया। फिर मैंने एक एनविल बनाया और अपने डायमंड के पिकैक्स को थोड़ा सा रिपेयर किया। फिर मैंने एफिशिएंसी फोर और फॉर्च्यून टू को कंबाइन किया और अपने पिकैक्स पे डाल दिया। फिर मैं जाने वाला था डायमंड्स फाइंड करने के लिए। तभी यहाँ पे एक ट्रेडर स्पॉन हुआ। वो हमेशा की तरह यूजलेस चीजें ही दे रहा था, तो इसीलिए मैंने उसे मार दिया और उसके चमचों को भी मार दिया। एनीवेज इससे मुझे फ्री लेदर और लीड मिल गया। अभी मैं एक्चुअली एक वाटर एलिवेटर बनाना चाहता था जिससे हम लोग इजीली ऊपर नीचे जा सकते हैं, तो मैं इसके कंस्ट्रक्शन में लग गया। वाई लेवल माइनस फिफ्टी एट पे ये अपने माइनिंग का एंट्रेंस होने वाला था, तो मैंने यहाँ पे थोड़े से केल्प लगाए वाटर एलिवेटर को बनाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे एक सोल सैंड लगा दिया। अभी हम लोग इजीली ऊपर जा सकते हैं। उसके बाद मैं इसको टेस्ट करना चाहता था, तो मैं इसके अंदर चला गया।
और ये अच्छे से काम कर रहा था। फिर मैंने अपने माइनिंग के एरिया को थोड़ा सा डेकोरेट किया और यह ये अभी थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। आई I mean mean, जैसा भी है किसे फर्क पड़ता है।
You are right, bro.
उसके बाद मैंने फॉर्चून टू से थोड़ी सी फार्मिंग करी, फिर मैं चला गया माइनिंग करने के लिए, क्योंकि अभी मुझे बनाना था एक फुल डायमंड के आर्मर को। बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करने के बाद मुझे अपना फर्स्ट डायमंड मिला। आई I mean ये अभी का फर्स्ट डायमंड था। यहाँ पे टोटल चार डायमंड थे, जिससे मेरे सेवन डायमंड्स हो गए। और तभी आगे जाके मुझे थोड़े से डायमंड्स मिले। ये टोटल चार डायमंड्स थे, इससे मुझे ट्वेल्व डायमंड्स हो चुके थे। मैंने थोड़ा आगे माइन करने की कोशिश करी, बट मेरे पिकैक्स की ड्यूरेबिलिटी वन हो चुका था, तो इसीलिए मैं वापस आ गया। और अभी मेरे पास हो चुके थे एटीन डायमंड्स। ऊपर मेरे वीट ग्रो हो चुके थे, इसीलिए मैंने जाके थोड़ी सी फार्मिंग करी। और मैं यहाँ पे सिमिलरली एक और फार्म बनाना चाहता था सर्कुलर वाला, ताकि थोड़े से और क्रॉप्स ग्रो हो सके, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक और फार्म बनाना स्टार्ट कर दिया। एनीवेज तभी मैंने गलती से इस कॉबल स्टोन को तोड़ दिया। मुझे याद नहीं था कि इसका ड्यूरेबिलिटी वन हो चुका है। मैंने इसको तोड़ा तो मेरा पिकैक्स ही टूट गया। ये बहुत ज्यादा सैड था क्योंकि मेरे पास फॉर्चून टू वाला एक ही पिकैक्स था। एनीवेज उसके बाद मैंने डायमंड से बाकी के आर्मर बनाए, जो है पैंट, बूट्स और हेलमेट। एंड अभी मैं पूरी तरह से कवर हो चुका था डायमंड्स में। ऑल्सो मेरा सर्कुलर फार्म भी कंप्लीट हो चुका था। ये इतने फायदे का नहीं होता, बट ये दिखने में अच्छा लगता है। डे 33 पे मैंने थोड़े से शीप्स मारे और बाकी मैंने लेदर के लिए थोड़े से एक्सप्लोरेशन वगैरह किया, बट मुझे मिला नहीं, तो मैं जाके सो गया। डे 34 को मैं फिर से जाने वाला था एक्सप्लोरेशन करने के लिए, क्योंकि अभी मुझे लेदर चाहिए था ताकि मैं अपने एन्चेंटमेंट टेबल को कंप्लीट कर सकूं। रास्ते में मुझे एक रेवेंट पोर्टल मिल चुका था, जिससे मैंने गोल्ड ब्लॉक चुरा लिए एंड ऑल्सो थोड़े से सुअर मारे। रास्ते में मुझे एक संकन शिप भी मिला, जिसमें ज्यादा कुछ नहीं था, बस दो एमरल्ड्स थे। डे 34 के शाम तक भी मुझे काउस नहीं मिले, तो इसीलिए अभी तक मेरे पास बुक शेल्फ बनाने के लिए लेदर नहीं थे, इसीलिए मैं घर आकर सो गया। डे 35 को मैंने थोड़ी सी ब्रीडिंग करी और चला गया थोड़े और एक्सप्लोरेशन करने के लिए, ऑल्सो थोड़ा सा वुड तोड़ने के लिए ताकि मैं बिजनेस कर सकूं। डे 35 के भी शाम हो गई तो मैं विलेजर्स के साथ ही सो गया। डे 36 को मैंने थोड़े लोगों को जॉब दिया। तभी मुझे लगा कि ये एरिया बहुत ज्यादा छोटा है इन विलेजर्स के लिए, इसीलिए मैंने एक और एरिया को बनाने का सोचा ताकि मैं वहाँ पे विलेजर्स को स्टोर कर सकूं। इसीलिए मैं माउंटेन के अंदर पहले तो एक स्टेयरकेस बनाने लगा और उसके बाद थोड़ा आगे जाके मैंने एक रूम बनाया। फिर मैंने उसमें थोड़े से विलेजर्स को ट्रांसफर किया। उसके बाद मैंने एक विलेजर को कैद करके थोड़ी सी ट्रेडिंग करने की कोशिश करी। बहुत टाइम बाद उसने एक इन्फिनिटी का बुक दिया। ऑल्सो एक और विलेजर ने शार्पनेस फाइव दे दिया। ये बहुत ज्यादा एपिक था। उसके बाद मुझे लगा कि मैंने जो नीचे रूम बनाया था वो यूजलेस है, क्योंकि इसका कोई फायदा नहीं था। विलेजर सारे वापस जा रहे थे, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मुझे इसको एक्सटेंड करना चाहिए, मुझे इसको आगे ले जाना चाहिए हंड्रेड ब्लॉक से दूर, तब विलेजर्स इस जगह से डिस्कनेक्टेड हो जाएंगे। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे माइनिंग करना स्टार्ट कर दिया। अभी मैं हंड्रेड ब्लॉक्स दूर तक जाने वाला था। यहाँ पर बहुत ज्यादा पानी वगैरह था, इसीलिए मैंने थोड़े से ब्रिजेस वगैरह बनाए। एंड उसके बाद मैं एक माउंटेन तक जा चुका था, तो मैंने सोचा कि मुझे इस रूम को यहाँ पर बिल्ड करना चाहिए, तो मैंने यहाँ पे एक रूम बनाना स्टार्ट कर दिया। डे 42 को भी मैंने इसको कंटिन्यू किया एंड ये अभी ये कंप्लीट हो चुका था। इसमें मैंने छोटे छोटे से कंपार्टमेंट्स बनाए ताकि विलेजर्स को रख सकूं, या फिर तुम लोग इसे जेल सेल्स बोल सकते हो। एंड थोड़ी देर बाद ये कुछ ऐसा लग रहा था। ये जेल सेल्स नहीं है, ये बस विलेजर्स को रखने के लिए है। एनीवेज उसके बाद मैंने इस टनल को थोड़ा सा बॉर्डर किया दो ब्लॉक्स तक, ताकि विलेजर्स इस टनल से बाहर ना जा सके। उसके बाद मैं विलेजर्स को नीचे ले जाना चाहता था, तो मैंने यहाँ पे एक वाटर सोर्स लगा के मैं यहाँ पे चला गया और मुझे डैमेज होने लगा तो मैं इससे उतर गया, बट विलेजर को बहुत ज्यादा डैमेज हो रहा था। एनीवेज थोड़ी देर बाद एक और विलेजर ने जाके उसको ज्वाइन किया। फिर मैं ऐसे करके वाटर सोर्स लगाता गया जिससे विलेजर्स आगे जा रहे थे एंड ऐसे ही करके मैं उनको उस गुफा में ले गया। उसके बाद मैंने इन स्टेप्स को थोड़ा सा हाई बनाया क्योंकि इससे विलेजर्स को डैमेज हो रहा था। फिर मैंने ऐसे ही करके एक और विलेजर्स को वहाँ पे ले गया और उनको एक एक कंपार्टमेंट में ब्लॉक कर दिया। इनसे क्या होगा कि मुझे ट्रेडिंग करना इजी हो जाएगा, इनको कोई भी प्रिजनर नहीं बुलाएगा। फिर मैं ऐसे ही करके एक और विलेजर ले गया। उसके बाद मैंने इनको फ्लेचर्स बनाए ऑब्वियसली ताकि मैं स्टिक्स ट्रेड कर सकूं। एंड डे 43 के रात को मैं इनको किडनैप कर रहा था। उसके बाद मैंने एक विलेजर को लाइब्रेरियन बनाने की कोशिश करी और ये इतना कुछ अच्छा ट्रेड नहीं कर रहा था, बट बहुत टाइम बाद ये प्रोटेक्शन 4 दे देता है, बट मैं इसको लेता नहीं हूँ क्योंकि मुझे ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव लग रहा था।
क्या पैसा फोकट जाता है क्या हमारा?
उसके बाद मैंने और थोड़े विलेजर्स को किडनैप किया और जब मैं इनको अपने साथ ले जा रहा था तभी ये बोट सिंक हो गया। पता नहीं यहाँ पे क्या हुआ, ये बहुत ज्यादा अजीब था। एनीवेज उनको मैंने बाहर निकाला और जेल सेल्स में बंद कर दिया। आई I mean mean, मैंने उनको काम दे दिया। उसके बाद मैंने उसी प्रोटेक्शन 4 वाले विलेजर को जॉब देने का काम स्टार्ट कर दिया और बहुत टाइम तक इसने कुछ अच्छा बुक नहीं दिया, बट फिर इसने चमत्कार कर दिया। इसने प्रोटेक्शन 4 फिर से दे दिया, वो भी 21 एमरल्ड्स पे।
वाओ।
अच्छा हुआ कि मैंने फर्स्ट टाइम इससे नहीं लिया था, वरना ये इतना चीप नहीं देता। उसके बाद मैंने थोड़े और विलेजर्स को किडनैप किया और वो भी सिंक हो गए। पता नहीं यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, और मैंने उनको भी बंदी बनाया। एंड फाइनली मैंने एक प्रोटेक्शन 4 बुक को बाई कर दिया। देन एक और विलेजर ने मुझे मेंडिंग दे दिया, वो भी 10 एमरल्ड्स पे, जो कि बहुत ज्यादा एपिक था। उसके बाद मैंने थोड़े से वुड तोड़ना स्टार्ट कर दिया ताकि मैं बिजनेस कर सकूं। डे 48 को मैंने दो आयरन के एक्सेस बनाए क्योंकि मेरा डायमंड का एक्स टूटने वाला था। और उसके बाद मुझे याद आया कि मेरे घर के पीछे एक जंगल है, लिटरली एक जंगल बायोम है, वहां से मुझे अनलिमिटेड वुड मिल सकता है। तो मैं चला गया अपने घर के पीछे वाले जगह पे। यहाँ से देखो मेरा घर कितना छोटा लग रहा है और ये सीनरी बहुत ज्यादा एपिक है। डे 48 के शाम तक मैं वुड तोड़ता रहा। यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो कि क्लाउड्स आ चुके हैं, मतलब ये माउंटेन कितना ज्यादा ऊंचा है। लिटरली मैं क्लाउड्स के बीच पेड़ तोड़ रहा हूँ। बट एनीवेज उसके बाद मैं ऊपर पेड़ पर ही सो गया। डे 49 को मैंने थोड़े और वुड तोड़े। जब मैं वुड तोड़ रहा था तभी मुझे एक पांडा दिखा और मैंने माइनक्राफ्ट में पांडा बहुत कम देखा है। तब मैंने पास में ही थोड़े से बैम्बूस लिए और उसको पांडा को खिला दिया। इससे ये बंदा बहुत ज्यादा खुश था। बट या मैं इसको घर नहीं ले जा सकता, ये बहुत ज्यादा मोटा है। उसके बाद मैंने और थोड़े पेड़ तोड़े और डे 49 के रात को भी मैं यहीं पर सो गया। डे 50 को मैंने घर वापस जाने के बारे में सोचा। घर जाकर मैंने अपने आइलैंड से थोड़े से सैंड निकाल कर डर्ट डाला क्योंकि मेरे पास अभी बहुत सारे जंगल सैपलिंग्स हो चुके थे, तो इसीलिए मैंने इसको लगा दिया।
ऐसे ही मैंने एक और जगह पे किया और एक और जगह पे और एक और जगह पे। अभी मैं टोटल ये चार जगहों पे ये बड़े वाले जंगल पेड़ को ग्रो करना चाहता था और थोड़ी ही देर बाद यहाँ पे एक बड़ा पेड़ ग्रो भी हो गया। एनीवेज उसके बाद मैं विलेज में चला गया और मैंने अभी तक जंगल में जितने भी पेड़ तोड़े थे उनसे स्टिक्स बनाई और फिर बिजनेस करना स्टार्ट कर दिया। एनीवेज इस बिजनेस से मुझे एक स्टैक से ज्यादा एमरल्ड्स मिले। उसके बाद मैंने एक और बार एक विलेजर को काम देना स्टार्ट कर दिया। थोड़े टाइम बाद उसने फेदर फॉलिंग थ्री दिया, जिसको मैं इजीली फोर में कन्वर्ट कर सकता था, तो इसीलिए मैंने इससे ये बुक ले लिया। उसके बाद मैंने तीन प्रोटेक्शन फोर के बुक ले लिए। अभी मेरे पास टोटल चार प्रोटेक्शन फोर के बुक थे। एक बुक को मैंने स्टार्टिंग में ले लिया था, तो यह इससे मैं अपने पूरे आर्मर को प्रोटेक्शन फोर में कवर कर सकता था। अभी मेरे पास एमरल्ड्स खत्म हो चुके थे, बट प्रॉब्लम ये था कि ये विलेजर्स ट्रेड नहीं कर रहे थे। यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं कर रहा था। यहाँ पर देखो मेरे पास कितने सारे बुक्स हो चुके हैं, मुझे इनको कंबाइन करना पड़ेगा। एनीवेज उसके बाद मैंने थोड़े से ग्रेवल तोड़े ताकि मैं फ्लेचिंग टेबल्स बना सकूं। फिर मैंने फ्लेचिंग टेबल की मदद से सारे स्टिक्स को बेच दिया। उसके बाद मैंने बाई किया थोड़े से मेंडिंग के बुक्स। ये मैंने बाई किया था अपने आर्मर में लगाने के लिए। तो टोटल मुझे चार मेंडिंग के बुक्स चाहिए थे। ऑल्सो मैंने एक और फेदर फॉलिंग थ्री वाले बुक को ले लिया ताकि मैं फेदर फॉलिंग फोर बना सकूं। एंड अभी मेरे पास अपने आर्मर पे लगाने के लिए ठीक ठाक बुक्स आ चुके थे। मुझे एक्चुअली फेदर फॉलिंग फोर चाहिए था और वो मुझे मिल चुका था। उसके बाद मैं घर गया। घर में जाकर मैंने एक प्रोटेक्शन फोर की बुक और मेंडिंग के बुक को कंबाइन किया ताकि मैं इसे सीधा आर्मर पे लगा सकूं। ऐसे ही मैंने चार बार किया। ऑल्सो एक डायमंड के स्वॉर्ड को क्राफ्ट करके उसमें शार्पनेस फाइव लगाया। देन अपने बो में इन्फिनिटी लगा दिया। उसके बाद मैंने अपने चेस्ट प्लेट में एक प्रोटेक्शन फोर और मेंडिंग की बुक डाल दी। बट बाकी के आर्मर में ये करने के लिए मेरे पास इनफ एक्सपी नहीं था, तो इसके लिए मुझे कुछ और सोचना था। बट मैंने दो फेदर फॉलिंग थ्री के बुक्स को कंबाइन करके फेदर फॉलिंग फोर बनाया। अभी मेरे पास अपने आर्मर में लगाने के लिए चार बुक्स थे, तभी ये आर्मर थोड़ा बहुत ठीक ठाक हो जाता। उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मुझे जाना चाहिए नेदर में ताकि मैं नेदर क्वार्ट्ज को तोड़ के एक्सपी ले सकूं। मैंने नेदर में जाके थोड़े से ओर्स को तोड़ना स्टार्ट कर दिया, जैसे गोल्ड के ओर को। इससे हम लोगों को गोल्ड भी मिलता है और थोड़ा सा एक्सपी भी मिलता है। ये इतना ज्यादा एक्सपी नहीं देता बट कोई बात नहीं। थोड़े क्वार्ट्ज को तोड़ने के बाद मैंने अपने हेलमेट में प्रोटेक्शन फोर और मेंडिंग डाल दिया। उसके बाद मैंने फिर से क्वार्ट्ज तोड़ना स्टार्ट कर दिया। देन सेवन एक्सपी होने के बाद अपने पैंट में प्रोटेक्शन फोर मेंडिंग डाल दिया। उसके बाद मैंने अपने बूट्स में फेदर फॉलिंग फोर डाला एंड अभी मुझे चाहिए था दस एक्सपी ताकि मैं इसमें प्रोटेक्शन फोर और मेंडिंग को डाल सकूं। दस एक्सपी होने के बाद मैंने बूट्स में प्रोटेक्शन फोर मेंडिंग डाल दिया एंड अभी मेरा पूरा आर्मर कवर हो चुका था प्रोटेक्शन फोर और मेंडिंग में। इसको पहनने के बाद मैं स्ट्रॉन्ग फील कर रहा था। घर में जाकर मैंने अपने विलेज में थोड़ी सी फार्मिंग करी, क्योंकि मुझे लगा कि जितना बड़ा फार्म एरिया होगा यहाँ पर मैं इतने विलेजर्स को ब्रीड कर सकता हूँ। तो मुझे जितने भी जगह दिखे वहाँ पे मैंने एक फार्म एरिया बना दिया। उस पर मैंने सीड्स भी डाला। डे 52 को मैंने एक आयरन गोलम को मारा। यहाँ पर ये पानी में नहीं आ सकता तो इसको मैं इजीली मार सकता था। ऑल्सो मैंने एक और आयरन गोलम को मारा। ये कतई एक आयरन फार्म जैसे बन चुका है।
बंद करो हाथ जोड़ के मैं।
एनीवेज उसके बाद मैंने थोड़े से ब्रेड बनाए और थोड़ी सी ब्रेडिंग करी। उसके बाद मैंने थोड़ी सी वुड तोड़ी एंड ऑल्सो मुझे एक आयरन गोलम स्टक हुआ देखा तो मैंने उसको मार दिया। और ये पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज्यादा सिनेमैटिक लग रहा था। एनीवेज फिर मैं जाके सो गया। डे 54 को मैंने एक और आयरन गोलम को मारा और थोड़े से स्टिक्स ट्रेड किए एंड अभी मेरे बड़े से जंगल पेड़ ग्रो हो चुके थे तो मैंने उनको तोड़ना स्टार्ट कर दिया।
डे 55 को यहाँ पे एक ट्रेडर आ चुका था, जिसका एक ही लामा था। पता नहीं एक और लामा के साथ इसने क्या किया, बट एनीवेज ये हमेशा की तरह यूजलेस चीजें ही दे रहा था। तो मैंने इसके लामा को मार दिया ताकि मुझे फ्री में लेदर मिल सके। उसके बाद मैंने थोड़े और वुड को तोड़े। डे 56 को मैंने थोड़े से ग्रेवल तोड़े ताकि मैं फ्लिंट बना सकूं फ्लेचिंग टेबल के लिए, क्योंकि मेरे सारे फ्लेचर्स आउट ऑफ स्टॉक हो चुके थे। इसका रीजन था कि उनके पास एक डेडिकेटेड फ्लेचिंग टेबल नहीं था। इसको तोड़ के मुझे ट्वेंटी फ्लिंट मिले, उनसे मैंने बनाई दस फ्लेचिंग टेबल्स। उसके बाद मैंने विलेज में जाके थोड़े से आयरन गोलेम्स को मारे, विलेजर्स के पास भी आयरन गोलेम को मारा। डे 58 को मैं अपने बिजनेस करना स्टार्ट करने वाला था, तभी मैंने इन सारे वुड को तोड़ दिया और उसके जगह पे फ्लेचिंग टेबल्स लगा लिया। इससे क्या होगा कि ये सारे फ्लेचर्स रीस्टॉक हो जाएंगे ताकि मैं इनसे और भी स्टिक्स बेच सकूं। फिर यहाँ थोड़ी देर बाद ये रीस्टॉक हो गए और ये स्टिक्स को ले रहे थे। उसके बाद मैंने इनसे सारे स्टिक्स को बेच दिया और अभी मेरे पास ऑलमोस्ट दो स्टैक एमरल्ड्स हो चुके थे। इससे मैंने एक मेंडिंग बुक खरीदा और एक एफिशिएंसी फोर का बुक खरीदा, ऑल्सो दो फॉर्चून टू के बुक्स खरीदे। पहले तो मैंने अपने एक्स में मेंडिंग डाल दिया ताकि मैं इसको रिपेयर कर सकूं। फिर मैं चला गया माइनिंग करने के लिए, क्योंकि मुझे अभी डायमंड्स चाहिए थे एक पिकैक्स बनाने के लिए। यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो कि मैं तब से आयरन के पिकैक्स को यूज कर रहा हूँ, तो या इसीलिए मैंने माइनिंग करना स्टार्ट कर दिया। और थोड़ी देर बाद मुझे थोड़े से डायमंड्स मिले। तब मैंने सिर्फ तीन डायमंड्स को तोड़े और उससे एक डायमंड पिकैक्स बनाया और ऑन द स्पॉट उस पर फॉर्च्यून थ्री डाल दिया, दो फॉर्च्यून टू के बुक्स को कंबाइन करके। फिर मैंने बाकी के बचे हुए डायमंड्स को तोड़े, इससे मुझे मिले थर्टीन डायमंड्स, जो कि मेरे लिए अभी के लिए काफी था। फिर मैं वापस चला गया और थोड़ी सी खेती करी। डे 61 पे मैंने यहाँ पे सीड्स वापस डाला। अभी मैं थोड़ा सा परेशान हो चुका था क्योंकि ये डे 61 था और मेरे पास अभी भी एन्चेंटमेंट टेबल नहीं है। बुक शेल्फ्स बनाने के लिए मेरे पास इनफ लेदर नहीं है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मुझे इसके लिए एक हॉगलिन फार्म बनाना चाहिए, क्योंकि हॉगलिन फार्म से हम लोगों को बहुत ज्यादा leather as well as food मिल जाता है, तो इसको बनाना वर्थ इट था, वरना बिना एन्चेंटमेंट टेबल्स के अच्छे खासे एन्चेंटमेंट्स नहीं मिलने वाले थे। तो मैंने इसके लिए चीजें कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले मैंने कलेक्ट किया बहुत सारे ऑब्सीडियन, क्योंकि मैं नेदर रूफ के ऊपर ट्रैप नहीं होना चाहता। फिर मैंने इसके लिए बाकी चीजें कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। एंड अभी मुझे जाना था नेदर रूफ के ऊपर, तो इसीलिए मैं फाइंड करने लगा एक क्रिम्सन रेड बायोम को। मुझे एक्चुअली क्रिम्सन रेड बायोम मिल चुका था, तो मैंने ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर मैं टनल्स बनाकर ऊपर जा रहा था और डे 63 पे मैं फाइनली नेदर रूफ के ऊपर चला गया। नेदर रूफ के ऊपर जाने से पहले मैंने अपने विलेज के कोऑर्डिनेट्स को ले लिया था, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इस नेदर पोर्टल को उसी विलेज वाले कोऑर्डिनेट पे बनाऊंगा। फिर मैंने उस कोऑर्डिनेट में जाके एक नेदर पोर्टल बनाया। उसको लिट करने के बाद ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया विलेज से। अभी मैं इजीली नेदर रूफ के ऊपर ट्रैवल कर सकता था और मेरा ट्रैवलिंग फास्ट हो चुका था। फिर मैंने नेदर में जाकर अपने नेदर पोर्टल से लेकर क्रिम्सन रेड बायोम तक एक टॉर्चेस का लाइन बनाया। इस टॉर्चेस के पाथवे से मुझे पता चलेगा कि मुझे कहाँ पर जाना है, इससे मुझे नेविगेट करना इजी हो जाएगा। एनीवेज क्रिम्सन रेड बायोम पे जाने के बाद मैंने हॉगलिन फार्म को बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया।
तो गाइस अभी फाइनली ये फार्म कंप्लीट हो चुका है। तो अभी मैं यहाँ पे एएफके करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले जाके देखते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं। फिर मैं ऐसे ही करके नीचे जाने लगा, तभी मैं गलती से नीचे गिर गया, जिससे मुझे बहुत ज्यादा डैमेज हुआ। पता नहीं मैं दूसरी बार नीचे क्यों गिरा था। एनीवेज दो हार्ट में बचा मैं एंड या ये फार्म सक्सेसफुली काम कर रहा था। तो अभी टाइम था ऊपर जाके बहुत टाइम तक एएफके करने का। अभी मैं ऊपर बहुत टाइम तक एएफके करने वाला था, तभी मुझे लगा कि मुझे तुम लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए बताना चाहिए। तो गाइस हम लोग बहुत ज्यादा क्लोज है 300,000 Subscribers के, तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर देना। तो या करो सब्सक्राइब। ओके, यहाँ पे मैंने बहुत टाइम तक एएफके कर लिया। मैं एक्चुअली एनिमे देख रहा था और भूल चुका था कि मैं गेम खेल रहा हूँ। एनीवेज जाके देखते हैं कि क्या हुआ। नीचे जाने पर यहाँ पे लिटरली बहुत सारे लेदर हो चुके थे और बहुत सारे पॉक चॉप भी हो चुके थे, तो ये बहुत ज्यादा अच्छा फूड सोर्स होने वाला था। पहले मैं एक एक लेदर के लिए तड़प रहा था, अभी देखो मेरे पास सिक्स स्टैक्स लेदर है। एनीवेज फिर मैं घर वापस चला गया और यहाँ पर मुझे एक त्रिशूल वाला ज़ॉम्बी अटैक कर रहा था, तो मैंने जाकर उसे मारा एंड ऑब्वियसली उसने कुछ भी ड्रॉप नहीं किया क्योंकि त्रिशूल वाले ज़ॉम्बीज उनको इजीली ड्रॉप नहीं करते एंड ऊपर से मेरे पास लूटिंग थ्री नहीं था, तो इन्होंने कुछ भी ड्रॉप नहीं किया। तभी जब मैं जाने की कोशिश कर रहा था तभी दो गंदे से दिखने वाले ज़ॉम्बीज ने मेरे बोट को हाईजैक कर दिया। ये लोग इस बोट को अपना बता रहे थे, तो मैंने इनको मारने के बारे में सोचा। तभी एक और त्रिशूल वाले ज़ॉम्बी ने मुझे अटैक किया, तो ऑब्वियसली मैं चला गया उसे मारने के लिए। उसको जाके मैंने मजाक मजाक में मार दिया, बट या इसने एक त्रिशूल ड्रॉप कर दिया और उसका भी हेल्थ ऑलमोस्ट फुल था। ये बहुत ज्यादा कम होता है कि त्रिशूल का हेल्थ इतना ज्यादा होता है, तो ये बहुत ज्यादा लकी था। एनीवेज मुझे अच्छा लगा। डे 69 पे मैंने थोड़े से शुगर केन्स तोड़ दिए एंड अभी मैंने बहुत सारे बुक्स बनाए। अभी मेरा लिमिटिंग चीज हो चुका था पेपर। पहले बुक्स बनाने के लिए लेदर कम पड़ रहा था, बट अभी बुक्स बनाने के लिए पेपर कम पड़ रहा है। बहुत ज्यादा अजीब है ये। एनीवेज अभी मुझे थोड़े से शुगर केन्स फाइंड करने थे, तो मैं चला गया एक्सप्लोरेशन पे। रात तक मुझे कोई भी शुगर केन नहीं मिला, तो मैं घर वापस आ गया। डे 70 पे मैंने 10 बुक शेल्फ्स क्राफ्ट किए और अपने एन्चेंटमेंट टेबल के बाजू में रख दिया। इसमें ऑब्वियसली 30 लेवल के एन्चेंटमेंट्स नहीं मिलने वाले थे, तो मैंने जाकर जो शुगर केन ग्रो हो रहा था उसको तोड़ दिया। बहुत ज्यादा सैड था ये, बट मैंने उनसे 6 बुक शेल्फ्स बनाए एंड उससे जाके अपने एन्चेंटमेंट टेबल को कंप्लीट कर दिया। इससे मुझे 30 लेवल के एन्चेंटमेंट्स इजीली मिल रहे थे। और अभी तुम लोग देख सकते हो कि मेरे पास कितने लेवल्स हैं, तो इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं एंडर ड्रैगन को मारूंगा, क्योंकि एंडर ड्रैगन को मारने से बहुत सारे लेवल्स मिल जाते हैं और मैं इजीली एन्चेंटमेंट कर सकता था। उसके बाद मुझे फाइंड करना था एक नेदर फोर्ट्रेस। तो एक्चुअली बात ये थी कि ये एक amplified वर्ल्ड है और इसके ऊपर वाले पार्ट में भी बहुत सारे जगह होते हैं, तो मुझे लगा कि मुझे ऊपर जाना चाहिए। थोड़े से आगे जाके मैं एक बसाल्ट बायोम में पहुंचा और मैं और भी आगे चलता गया। हजारों ब्लॉक आगे जाने के बाद मुझे एक नेदर फोर्ट्रेस दिख गया। ये बहुत ज्यादा बड़ा नेदर फोर्ट्रेस था। इस पे जाके मैंने एक विदर स्केलेटन को मारा एंड ऑब्वियसली उसने कुछ ड्रॉप नहीं किया। फिर मुझे यहाँ पे एक ब्लेज स्पॉनर मिला, तो मैंने ब्लेजर्स को मारना स्टार्ट कर दिया।
ओके, अभी मेरे पास हो चुके थे 17 ब्लेज रॉड जो कि मोर देन इनफ है 12 आई ऑफ एंडर बनाने को। तो इसीलिए मैं अभी घर वापस जाना चाहता था। मैं एक्चुअली रास्ता भूल चुका था कि मैं कहाँ से आया था बट लकीली मुझे अपने नेदर पोर्टल के कोऑर्डिनेट्स पता है। उसको देख के मैं वापस चला गया और डे 71 पे मैं अपने नेदर पोर्टल के पास वापस आ गया। फिर मुझे याद आया कि यहाँ पे एक वॉर्प फॉरेस्ट है और इससे मुझे इजीली एंडरपर्ल्स मिल सकते थे, तो इसीलिए मैं वॉर्प फॉरेस्ट के अंदर चलता गया। अंदर जाने के बाद मैंने देखा कि यहाँ पे ऊपर बहुत ज्यादा बड़ा वॉर्प फॉरेस्ट था, तो इसीलिए मैं ऊपर चढ़ता गया एंड मैंने एंडरमैन को मारना स्टार्ट कर दिया। मैं इस एंडरमैन को मार रहा था तब मैं गलती से एक पिगमैन को हिट कर देता हूँ और तुम लोगों को पता है कि ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन कितने गंदे होते हैं। यहाँ पर मैं एक एंडरमैन से भी भाग रहा था और बहुत सारे ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन से भी भाग रहा था, तो ये सिचुएशन थोड़ा सा खराब था। बट एनीवेज उसके बाद मैंने टावर अप किया और वो एंडरमैन उसके ऊपर नहीं आ पाया, तो मैंने पहले तो उस एंडरमैन को मारा, उसके बाद एक एक करके इन ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स को मारा। मैं ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स को मार ही रहा था तभी एक घास ने आकर मुझे परेशान किया, बट लकीली मेरा एम बहुत ज्यादा अच्छा है, मैंने इजीली उसे खत्म कर दिया। फिर मैंने सारे ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स को खत्म कर दिया। मैंने सोचा कि मेरा प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो चुका है, बट मैं एक्चुअली गलत था। बहुत ज्यादा दूर से बहुत सारे ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स आ रहे थे, इससे मुझे पता चल चुका था कि ये कभी खत्म नहीं होने वाला है। और इसके लिए मेरे पास एक आइडिया था। मैंने सीधा साइड में जाकर एक टनल बनाया और यहाँ से मैं इजीली ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स को मार सकता था और वो वापस से मुझे नहीं मार सकते। इससे क्या होगा कि नए ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स को पता नहीं चलेगा कि मुझे मारना है, तो इन पिगमैन के ग्रुप के बाद कोई भी मुझे अटैक नहीं करेगा। ये देखो, ये मुझे अटैक नहीं करने वाला क्योंकि इनको पता नहीं है कि मैंने उनको मारा है। एनीवेज हम लोग कंटिन्यू करते हैं अपने काम को। बट यहाँ पे बहुत टाइम बाद मुझे थोड़ा सा बोर होने लगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करने के बाद भी सिर्फ थ्री एंडरपर्ल्स इकट्ठे हुए थे, क्योंकि मेरे पास लूटिंग थ्री नहीं था, वरना बहुत सारे एंडरपर्ल्स इकट्ठे हो जाते। तो इसीलिए मैं घर वापस आ गया और यहाँ पे मेरे पास टोटल एट एंडरपर्ल्स थे, मतलब इलेवन एंडरपर्ल्स, जो कि ऑब्वियसली स्ट्रॉन्ग होल्ड को फाइंड करने के लिए इनफ नहीं है। तो मुझे कैसे भी करके और एंडरपर्ल्स इकट्ठे करने थे, इसीलिए मैंने बहुत सारे लेक्टन्स को क्राफ्ट किए क्योंकि अभी मुझे कैसे भी करके अपने स्वॉर्ड में लूटिंग थ्री डालना था। पहले तो मैंने जाके यहाँ पे अपना थोड़ा बहुत बिजनेस करा एंड उसके बाद यहाँ पे थोड़े से लेक्टन्स लगा दिए। यहाँ पे मैं ये होप कर रहा था कि मुझे लूटिंग थ्री मिल जाएगा, बट यहाँ पे एक अजीब सा चीज हुआ। यहाँ पे मुझे एक पावर फाइव वाला विलेजर मिल चुका था, इससे मैं इजीली एंडर ड्रैगन को मार सकता था। उसके बाद मैंने लूटिंग थ्री के लिए ग्राइंड करना स्टार्ट कर दिया। बहुत टाइम बाद एक बंदे ने मुझे अनब्रेकिंग थ्री दे दिया, जो कि मुझे चाहिए था क्योंकि मेरे आर्मर में अनब्रेकिंग थ्री नहीं है। तो ऑब्वियसली मैंने उससे थोड़े से बुक्स ले लिए। ये मैंने चार बुक लिए थे अपने आर्मर के लिए। उसके बाद मैंने कोने में जाकर वही काम करना स्टार्ट कर दिया और अभी ये सिर्फ एक ही विलेजर था जिससे मैं ट्रेडिंग कर सकता था। ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव इसीलिए दे रहा है क्योंकि मैंने गलती से इसे मार दिया था, तो ये थोड़ा सा गुस्सा है। बाकी मैंने इसके पास भी लूटिंग थ्री के लिए ग्राइंड किया, बट मैंने लास्ट में गलती से इसको मार दिया।
इसको मारने की वजह से बाकी सारे विलेजर्स गुस्सा हो चुके थे और वो इंसेनली बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव बेच रहे थे। तो ये अभी मुझे पता चल चुका था कि यहाँ पे अभी मेरा बिजनेस नहीं चलने वाला, तो यह मुझे लूटिंग थ्री के बिना ये काम करना पड़ेगा। उसके बाद मैंने अपने चेस्ट प्लेट पे भी अनब्रेकिंग थ्री डाला एंड ऑल्सो अपने पैंट में एंड ऑल्सो अपने हेलमेट में। अभी ये जल्दी से टूटने वाला नहीं था। उसके बाद मैं फिर से चला गया नेदर में और वॉर्प्ड फॉरेस्ट में जाकर मैंने फिर से एंडरमैन को मारना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि लूटिंग थ्री तो मुझे वैसे भी नहीं मिलने वाला था। तो अभी मेरे पास इनको ऐसे ही मारने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था, तो मैंने इनको मारना स्टार्ट कर दिया। फाइनली यहाँ पे बन चुके थे 19 आई ऑफ एंडर। रास्ते में मुझे एक और एंडरमैन मिला, तो टोटल 20 आई ऑफ एंडर बन चुके थे, जो कि ऑब्वियसली मोर देन इनफ है। उसके बाद मैं वापस चला गया अपने घर में और मैंने अपने बो में पावर फाइव डाल दिया, इससे मुझे एंडर ड्रैगन को मारना इजी हो जाएगा। उसके बाद मैंने थोड़े से नेदर रैक्स इकट्ठे किए एंड ऑल्सो थोड़े से शुगर केन्स को तोड़े ताकि मैं फायर वर्क रॉकेट्स बना सकूं, क्योंकि मैं अभी सीधा जाके इलाइट्रा को भी लेके आने वाला था। ये बनाई मैंने थोड़े से पेपर, बट अभी मेरे पास इतने गन पाउडर नहीं थे, सिर्फ थर्टी नाइन गन पाउडर बना। एनीवेज फिर मैं चला गया अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड को फाइंड करने के लिए। इसके लिए मुझे अपने घर से हजारों ब्लॉक दूर जाना पड़ा और मैंने इस जर्नी में डिफरेंट डिफरेंट बायोम्स को फाइंड किया। एनीवेज डे 82 तक मुझे अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड वाला लोकेशन मिल चुका था, तो मैं सीधा नीचे माइन करने लगा और लकीली मैं सीधा स्ट्रॉन्ग होल्ड वाले रूम पे पहुंचा, जो कि बहुत ज्यादा लकी था। फिर मैंने कीड़ों का स्पॉनर तोड़ा और इस पे आइस लगाना स्टार्ट कर दिया। ये हो चुका है ये लिट और हम लोग चले जाते हैं यहाँ पे। और अभी टाइम था एंडर ड्रैगन को बीट करने का। मैं एक्चुअली एक अजीब जगह पे स्पॉन हुआ था, तो मुझे माइन करके ऊपर जाना पड़ा। ऊपर जाने के बाद मैंने रियलाइज किया कि ये एंड वर्ल्ड भी amplified होता है। तो यहाँ पे जो टावर्स थे वो बहुत ज्यादा छोटे लग रहे थे। एक्चुअली ये एंड आइलैंड बहुत ज्यादा ऊंचा था, इससे ये टावर्स बहुत ज्यादा छोटे लग रहे थे। एनीवेज इससे मुझे क्रिस्टल्स तोड़ने को आसानी हो गई। उसके बाद मैंने एक एक करके सारे क्रिस्टल्स को फोड़े। अभी ये सारे क्रिस्टल्स फूट चुके थे। अभी मुझे सिर्फ एंडर ड्रैगन को बीट करना था, तो मैंने जाकर उसे स्वॉर्ड से बजाना स्टार्ट कर दिया। और ये पता नहीं यहाँ पे इनविजिबल क्यों हो रहा था। एक्चुअली एंडर ड्रैगन को बीट करना इतनी बड़ी बात नहीं थी, बट इसने एक बार मुझे आसमान में उड़ा दिया और मुझे लगा कि मैं मरने वाला हूँ, बट या फेदर फॉलिंग फोर ओपी है। यहाँ पे मैंने इसे ऑलमोस्ट खत्म कर दिया था, बट लास्ट में इसने मुझे उड़ा दिया। अभी ये बहुत ज्यादा कम हेल्थ में बचा था और मैं इसको अपने हाथों से मारना चाहता था, अपने फिस्ट से। और ये शॉट कैसे लगा मुझे नहीं पता। एनीवेज अभी मैं वेट कर रहा था इसको पर्च करने का। यहाँ पे देखो कितने सारे एंडरमैन इसके पीछे पड़े हैं, बहुत ज्यादा अजीब है ये। एनीवेज इतने सारे एंडरमैन भी एंडर ड्रैगन को कुछ नहीं उखाड़ सकते, बट मैंने जाकर इसको अपने हाथों से मार दिया और ये खत्म हुआ अपना एंडर ड्रैगन।
इससे मुझे मिल चुके थे बहुत सारे एक्सपी और मेरा हो गया 66 लेवल्स, जो कि बहुत ज्यादा एपिक है। एनीवेज अभी मुझे जाके इलाइट्रा को लेके आना था, तो इसीलिए मैं चला गया अपने गेटवे की तरफ। जाने से पहले मैंने अपने लाए हुए स्टोन से थोड़े से स्लैब्स क्राफ्ट किए ताकि मैं एंड वर्ल्ड में इजीली ट्रैवल कर सकूं। और ये चला गया मैं गेटवे के अंदर। गेटवे के अंदर मुझे एक अच्छा स्पॉन तो नहीं मिला था, बट कोई बात नहीं। मैं ब्रिजिंग करके जमीन की तरफ जा रहा था। थोड़े से दूर जाने के बाद मैंने नोटिस किया कि यहाँ पे एक एंड सिटी था, बट मुझे गारंटी नहीं था कि इसमें एंड शिप है कि नहीं, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा आगे चला गया। और थोड़ा आगे जाने के बाद मुझे यहाँ पे एक एंड शिप भी दिख रहा था, जो कि बहुत ज्यादा अच्छी खबर थी, जिसको देख के मैं बहुत ज्यादा खुश हो चुका था। लाइक लिटरली मुझे इस वीडियो में एक एंड सिटी को फाइंड करने के लिए चार घंटों से ज्यादा लगे थे, बट इस वर्ल्ड में मुझे चार मिनट भी नहीं लगे, तो मैं बहुत ज्यादा खुश था। और मैं सीधा चला गया अपने एंड शिप की तरफ, क्योंकि मुझे शलकर शेल से अभी कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले मैं चला गया अपने एंड सिटी के अंदर और ये देखो मैं हवा में ही स्विमिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर जाकर मैंने एक नल्ले शलकर को मारा, इसको मैं हमेशा कहता हूँ, और अपने इलाइट्रा को ले लिया। यस, इस टाइम मैंने ज्यादा नाटक नहीं किया। और उसके बाद मैंने फाइनली इलाइट्रा को पहन लिया। फिर मैंने ड्रैगन के सिर को लिया। अभी हम लोग एंड शिप के सामने से अपना फर्स्ट उड़ान भरने वाले हैं। फिर मैंने यहाँ पे जाकर थोड़े से लूट चेकआउट करने की सोचा। यहाँ पे मेन वाले बिल्डिंग पे ज्यादा कुछ लूट नहीं था एंड यहाँ पे मुझे एक शलकर शेल मिला। कुछ फायदे का नहीं है बट मिल चुका था। इस जगह से मेरे गेटवे की तरफ जाने के लिए दस सेकंड भी नहीं लगा, बहुत ज्यादा क्लोज था ये। एनीवेज फिर मैं चला गया अपने एंड वर्ल्ड में और अपने घर जाने से पहले मैंने एंडर ड्रैगन के अंडे को ले लिया। फिर मैं चला गया ओवर वर्ल्ड में, बट अभी एक्चुअली एक प्रॉब्लम आ चुका था। वो प्रॉब्लम ये था कि मैं स्पॉन हुआ था अपने स्पॉन पॉइंट पे एंड मेरा स्पॉन पॉइंट अपने घर से बहुत ज्यादा दूर है। तुम लोगों को याद होगा कि मैंने स्टार्टिंग में ओशन से ट्रैवल करके दूर जाके घर बिल्ड किया था, तो यह इसका मतलब मेरा घर बहुत ज्यादा दूर था। ये वो जगह है जहाँ पे मैं शुरुआत में सोया था। एनीवेज डे 84 पे मैं अपने घर को पहुंच गया, बट अपना इलेक्ट्रा बहुत ज्यादा टूटने को हो चुका था। तो पहले तो मुझे इसमें एक मेंडिंग और अनब्रेकिंग थ्री डालना था ताकि ये जल्दी से ना टूटे। फिर मैं चला गया एन्चानमेंट करने के लिए। पहले जाकर मैंने अपने ट्राइडेंट में एन्चानमेंट करने की कोशिश करी और मुझे यहाँ पे अनब्रेकिंग थ्री मिला। उसी के साथ मुझे लॉयल्टी थ्री मिला, जो कि बहुत ज्यादा एपिक है, क्योंकि अगर मैं इसे फेंक दूंगा तो ये वापस आ जाएगा। कहाँ गया? अभी तक वापस आ जाना चाहिए था। ओके आ गया। उसके बाद मैंने अपने शवल में भी एन्चानमेंट किया और मुझे ठीक ठाक एन्चानमेंट्स मिल गए। उसके बाद मैंने एक और स्वॉर्ड क्राफ्ट किया और एक एक्स क्राफ्ट किया। मुझे अपने एक्स में अनब्रेकिंग थ्री मिल गया और एफिशिएंसी फोर फ्री में मिल गया। और अभी मैंने ग्राइंड करना स्टार्ट कर दिया लूटिंग थ्री के लिए। अभी मुझे ना विलेजर्स लूटिंग थ्री दे रहे थे ना ये एन्चानमेंट टेबल। फिर मैंने अपने दो एक्सेस को कंबाइन करके एफिशिएंसी फाइव किया, दोनों में एफिशिएंसी फोर फोर था। एनीवेज फिर मैं जाके सो गया। डे 86 पर मैंने जाकर अपने विलेजर से थोड़े से अनब्रेकिंग थ्री के बुक्स ले लिए। फिर मैंने जाकर थोड़े से मेंडिंग बुक्स बाय कर दिए। उसके बाद मैंने एक अनब्रेकिंग थ्री और मेंडिंग को कंबाइन किया, बट मेरा एनविल ब्रेक हो चुका था। एनीवेज मैंने एफिशिएंसी फोर को भी ले लिया और एक नए एनविल को क्राफ्ट किया। उसे मैंने अपने इलाइट्रा में अनब्रेकिंग थ्री और मेंडिंग डाल दिया एंड अभी ये इजीली टूटने वाला नहीं है। ऑल्सो मैंने अपने शवल मैन ब्रेकिंग थ्री डाल दिया एंड मैंने थोड़े से आयरन गोलेम्स को भी हंट किया। फिर मैंने अपने एक्स में सिल्क टच डाला ताकि मैं अपने एन्चानमेंट टेबल को तोड़ सकूं। फिर मैंने जाकर अपने एन्चानमेंट टेबल को तोड़ दिया क्योंकि मैं इसको ले जाने वाला था एंड वर्ल्ड में, क्योंकि जैसा कि तुम लोग देख सकते हो कि मेरा लेवल जीरो हो चुका है। अभी मैं यहाँ पे एन्चानमेंट नहीं कर सकता, तो इसीलिए मैं एंड वर्ल्ड में जाके थोड़े से एंडरमैन्स को मार के एन्चानमेंट करना चाहता था। तो गाइस अभी मैं रेडी हो चुका था जाने के लिए एंड वर्ल्ड में। ऑल्सो जाने से पहले मैंने थोड़े बहुत केव्स के नीचे क्रीपर्स को मार दिए क्योंकि मुझे बार बार फायरवर्क रॉकेट्स भी बनाना था, तो ये ये थोड़ा सा मुश्किल था। एनीवेज इससे मैंने थोड़े बहुत फायरवर्क रॉकेट्स बना लिए। उसके बाद मैं डे 90 पे चला गया अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड की तरफ और मैं सीधा नीचे कूद गया और डेड हार्ट पे बचा। पता नहीं मैंने ऐसा क्यों किया। एनीवेज अभी मैं एंड वर्ल्ड में चला गया और अभी मैं एक एंडरमैन एक्सपी फार्म बनाना चाहता था, बहुत ज्यादा खतरनाक एंडरमैन एक्सपी फार्म। यहाँ पे मैंने रखा एक क्राफ्टिंग टेबल और एक एंडर चेस्ट और अपना एन्चानमेंट टेबल सेटअप कर दिया। मेरा आइडिया ये था कि मैं सारे एंडरमैन को जूम करके देखूंगा और वो सारे गुस्सा हो जाएंगे और मैं इनको ऐसे करके मारूंगा जिससे मुझे एक्सपी मिलेगा।
आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा?
उसके बाद मुझे रियलाइज हुआ कि ये बहुत ज़्यादा यूजलेस मेथड है। मुझे एक एंडरमैन को मारने के लिए उसे 10 बार हिट करना पड़ता, तो ये ये इतना एफिशिएंट नहीं था। तो मैंने सोचा कि मुझे बिल्ड करना चाहिए एक डेडिकेटेड एंडरमैन एक्सपी फार्म, वरना ऐसे करके तो मैं 200 डेज में भी एन्चानमेंट नहीं कर सकता। फिर मैं चला गया अपने घर में। उसके बाद मैंने जाकर थोड़े से क्रीपर्स हंट किए ताकि मुझे गन पाउडर मिल सके। 14 गन पाउडर होने के बाद मैं घर वापस आ गया। उसके बाद मैंने डे 91 पे अपने एंडरमैन एक्सपी फार्म के लिए चीजें कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया और मैं इसको मेनली बिल्ड करने वाला था वुड से, क्योंकि मेरे पास बहुत ज्यादा वुड है और हम लोग एक वुड से चार प्लैंक्स बना सकते हैं, तो मेरा काम बहुत ज्यादा इजीली हो जाएगा। मेरे घर में जो जंगल के पेड़ थे वो बहुत ज्यादा कम पड़ चुके थे, तो इसीलिए मैं अपने घर के पीछे वाले जंगल में आ गया और यहाँ पर बहुत सारे बड़े से पेड़ थे, तो इससे मुझे इजीली वुड मिल जाता। तो यह मैंने इसको तोड़ना स्टार्ट कर दिया। डे 91 के शाम तक मैंने जितने चाहिए उतने सारे वुड तोड़ दिए और उसके बाद मैंने बाकी की चीजें कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो डे 94 तक मेरे पास सारी चीजें कलेक्ट हो चुकी थी। फिर मैं डे 95 पे चला गया अपने नेदर रूफ के ऊपर। यहाँ से मैं चला गया अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड वाले कोऑर्डिनेट पे और पता नहीं कैसे बट अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड वाला कोऑर्डिनेट अपने हॉगलिन फार्म के पास था, इसे मैं इसे इजीली लोकेट कर सकता था। तो यहाँ पे मैंने एक नेदर पोर्टल को बिल्ड कर दिया एंड मैं चला गया इसके अंदर और ये रहा अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड वाला जगह। यहाँ पर मैंने एक एमएलजी करा और मैं चला गया अपने एंड वर्ल्ड में। फिर मैंने एक जगह पे एक लावा सोर्स डाला जो कि सीधा नीचे चला गया। उसके बाद मैंने उस पर वाटर डाला और बाकी मैं इस एंडरमैन फार्म को कंटिन्यू करता हूँ। तुम लोग देखो टाइम लैप्स।
एंड ये अब ये फार्म कंप्लीट हो चुका था। ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा जल्दी कंप्लीट हो गया। अच्छा हुआ कि मैंने इसे बिल्ड किया। एक्चुअली इस फार्म से एंडरमैन वन हिट होते हैं तो इसीलिए ये जल्दी से काम करता है। एनीवेज मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एरिया क्रिएट किया, फिर मैंने जाकर अपने पहले वाले जगह से एन्चेंटमेंट टेबल को रिमूव किया एंड इस जगह पे लगा दिया। अभी मैं यहाँ पे इजीली एन्चेंटमेंट वगैरह कर सकता था। मैं एक एक करके बता देता हूँ कि मैंने क्या क्या किया। पहले मैंने अपने फॉर्चून थ्री वाले पिकेक्स में एफिशिएंसी फोर डाला और इसको एफिशिएंसी फाइव बना दिया। इस पे मैंने अनब्रेकिंग थ्री और मेंडिंग डाला एंड ऑल्सो अपने एक्स पे एफिशिएंसी फोर डाल के एफिशिएंसी फाइव बना दिया। और ये याद रखना कि मैं बीच बीच में बहुत सारे एंडरमैन को मार रहा था। मुझे अपने स्वॉर्ड में लूटिंग टू मिल चुका था बट इसके साथ नॉकबैक टू था, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। तो तुम लोगों को पता है कि ये कहाँ जाने वाला है। एनीवेज मुझे फाइनली एक लूटिंग टू का बुक मिल गया। फिर मुझे एक स्वीपिंग एज थ्री मिला ऑल्सो एक फायर एस्पेक्ट टू अभी मेरे पास सिर्फ़ थ्री लैपिस लजुली बचा था और मुझे गारंटी नहीं था कि मुझे एक और लूटिंग टू मिलेगा कि नहीं। बट लकीली जब मैंने एन्चेंट किया तो मुझे लूटिंग टू मिल गया, वो भी लास्ट अटेम्प्ट पे, जो कि बहुत ज़्यादा लकी था। अभी मुझे इस स्वॉर्ड में बस बुक्स को कंबाइन करना था। एनीवेज मैंने नए स्वॉर्ड और पुराने स्वॉर्ड को कंबाइन किया और एक में लूटिंग टू था। उसके बाद मैंने एक और लूटिंग टू और फायर एस्पेक्ट टू को कंबाइन किया, तभी मेरा एनविल ब्रेक हो गया। तो मुझे वापस जाना पड़ा एंड थोड़े से बुक्स भी लिए ताकि मेरे सारे टूल्स मैक्स हो जाए। उसके बाद मैं पहाड़ों पर चला गया आयरन को फाइंड करने के लिए, क्योंकि मुझे अभी आयरन चाहिए था एनविल बनाने के लिए। तो थोड़े बहुत आयरन वगैरह इकट्ठे करके मैंने एक एनविल बना लिया एंड उसके बाद मैं फिर से चला गया अपने एंडरमैन एक्सपी फार्म पे। वहाँ पर मैंने सारे बुक्स को कंबाइन कर दिया, जिसमें से एक बुक था फायर एस्पेक्ट टू और लूटिंग टू। देन इस पे मैंने स्वीपिंग एज थ्री भी डाला। ऑल्सो अपने सिल्क टच वाले पिकेक्स में एफिशिएंसी फोर डाल के एफिशिएंसी फाइव कर दिया एंड ऑल्सो मेंडिंग डाल दिया। एंड अभी तुम लोग देख सकते हो कि मेरे हेलमेट में एक्वा एफिनिटी और रेस्पिरेशन थ्री नहीं है तो मुझे उसे डालना पड़ेगा। एंड ऑल्सो अपने बूट्स में डेप्थ स्ट्राइडर डालना पड़ेगा। तो ये अभी मैं उसके लिए ग्राइंड करने वाला था। फाइनली मुझे डेप्थ स्ट्राइडर थ्री मिल गया एंड ऑल्सो एक्वा एफिनिटी मिल गया। रेस्पिरेशन थ्री के लिए मैंने एक और हेलमेट को क्राफ्ट किया एंड उस पर जब मैंने अनब्रेकिंग थ्री डाला तो मुझे इसमें रेस्पिरेशन थ्री मिल गया। मैंने पहले उस हेलमेट में एक्वा एफिनिटी डाला एंड दो हेलमेट्स को कंबाइन कर दिया। अभी मेरे पास बन चुका था एक मैक्स हेलमेट एंड ऑल्सो अपने बूट्स में डेप्थ स्ट्राइडर थ्री डाला। उसके बाद मैं घर वापस चला गया। घर वापस जाके मैंने एक अनब्रेकिंग थ्री का बुक बाय कर दिया, क्योंकि मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरे बूट्स में अनब्रेकिंग थ्री नहीं है तो मैंने उसे भी डाल दिया। एंड अभी मेरे पास बन चुका था max armour and max tools और इसी के साथ डे हंड्रेड का भी रात हो चुका था तो मैं अपने घर वापस आ गया। तो इस तरह मैंने सर्वाइव किया hundred days in amplified world in Minecraft hardcore. इस पॉइंट पर मैंने अपने बताए हुए सारे गोल्स को कंप्लीट कर दिए थे। तो अगर तुम लोग इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो तुम लोगों को इस वीडियो में मजा आया होगा। अगर तुम लोगों को ये वीडियो देख के मजा आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना। इस वीडियो के लिए मैं एम करता हूँ सिक्सटी थाउज़ेंड लाइक्स का। अगर इस वीडियो पे सिक्सटी थाउज़ेंड लाइक्स हो जाते हैं तो मैं टू 100 Days की वीडियो अपलोड कर दूंगा और उस वीडियो के लिए मेरे पास बहुत सारे आइडियाज हैं, तो प्लीज इस लाइक एम को कंप्लीट कर देना। तो या इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत ज्यादा शुक्रिया एंड या मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, पीस आउट।